दोस्तों stock market के अंदर जब भी आप इंट्राडे ट्रेड करने जाते हो, इंट्राडे का मतलब होता है आज ही खरीदा आज ही बेचा, जो भी प्रॉफिट हुआ उसको लिया या जो भी लॉस हुआ उसको ले लिया। तो अगर आप इस तरीके की trading करने जाते हो तो आपको बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस और बहुत सारी कंफ्यूजन आपके साथ चलती है। अब कंफ्यूजन किस तरीके की है, कौन से स्टॉक पे ट्रेड करें, कहां पर हम मार्केट जाएगा, कहां मार्केट नहीं जाएगा, कैसे पता करें आज मार्केट बुलिश रहने वाला है, आज मार्केट बेरिश रहने वाला है, और कौन सा इंडिकेटर हम यूज करें। तो ये बहुत सारे जो कंफ्यूजन आपके साथ आते हैं उनमें से एक मेन कंफ्यूजन आपका ये है कि मार्केट की डायरेक्शन को प्रिडिक्शन करना कि मार्केट आज ऊपर जा सकता है या नीचे जा सकता है, या कौन सा ऐसा लेवल है जहां मार्केट को ऊपर जाने में थोड़ी सी प्रोबेबिलिटी हाई है या जहां से मार्केट के नीचे आने की प्रोबेबिलिटी हाई है। क्योंकि ये दोस्तों जो गेम होता है प्रोबेबिलिटी का गेम है, कहां पर कहां जाने की संभावना ज्यादा है तभी आप मार्केट के अंदर विन हो पाते हो, पैसा कमा पाते हो। तो यही दोस्तों जो कंफ्यूजन है आज की वीडियो में कंप्लीट करेंगे और एक दिन पहले ही आप जजमेंट ले पाएंगे कि मार्केट आज के दिन किस लेवल पर आकर के आपको बुलिश फेस दे सकता है, यानी बुलिश बुलिश कंडीशंस में मार्केट जा सकता है ऊपर, और कहां पर मार्केट के अंदर एक दबाव आ सकता है। तो ये दोनों चीज आज की वीडियो में सिखाने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं दोस्तों। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal. दोस्तों मैं आपको सच्चाई बताऊं, मैं technical analysis का बहुत बड़ा फैन हूं। मतलब technical analysis मेरे लिए stock market के अंदर भगवान का काम करती है। मैं उसको इस तरीके से पूछता हूं technical analysis को। Technical analysis को मैंने दोस्तों बहुत डीपली एनालिसिस करा है और मैं जितना समझ पाया हूं technical analysis को कि अगर आप technical analysis को बहुत सिंपल रखेंगे ना तो वो आपको बहुत पैसे बना कर देगा, और जितना ज़्यादा कठिन रखेंगे उतना ज़्यादा कठिन आपका हो जाएगा पैसा बनाना। तो आपको सोचना है कि आपको technical analysis को किस तरीके से देखना है। एक मिथ ट्रेडर्स के मन में हमेशा होता है कि हमने आपकी बताई हुई चीज़ यूज़ करी, हमने दो तीन बार यूज़ करी, काम नहीं करी। तो technical analysis दोस्तों ऐसा ही है, हर बार काम नहीं करता। क्यों काम नहीं करता? क्योंकि मार्केट को वो फॉलो करने का काम करता है। मार्केट उसको कहती है ऊपर जाओ तो वो कहेगा ऊपर जा रही है, अगर मार्केट नीचे जा रही है तो वो कहेगा मार्केट नीचे जा रही है। अब मार्केट बीच में पलट गई तो उसमें technical analysis की क्या गलती है? Technical analysis ने अपना काम बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सटीक करा, लेकिन मार्केट अपनी कंडीशंस बार बार चेंज कर रही है तो वो भी चेंज करेगा। मार्केट खुद कंफ्यूज है तो इंडिकेटर आपको कैसे करेक्ट बता देगा। तो इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए बहुत सिंपल चीज आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं। Technical analysis के अंदर ही जब हम सबसे पहली बार शुरुआत करते हैं चार्ट्स को सीखने की, तो हम क्या सीखते हैं? कैंडल स्टिक्स। भाई मार्केट के अंदर जो कैंडल्स बनती है ना, वो हम सीखते हैं कि कैंडल्स कैसे बनती है, किस तरीके से काम करती है। तो ये जो कैंडल्स है ना, ये अपने आप में ही बहुत बड़ा इंडिकेटर है, बहुत बड़ा सिग्नल है। मैं आपको ये कह सकता हूँ मार्केट के अंदर कोई भी रुझान स्टार्ट होने वाला हो, चाहे अप ट्रेंड का चाहे डाउन ट्रेंड का, कैंडल्स आपको सबसे पहले इंडिकेशंस देगी। कोई भी इंडिकेटर बाद में देगा, हर चीज बाद में देगी, कैंडल्स आपको सबसे पहले देगी। तो क्यों ना हम कैंडल्स के ऊपर फोकस करें। तो कैंडल्स के अंदर एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है जो उसकी शेडोज होती है।
आपने देखा होगा कि मार्केट में कई बार शेडोज क्रिएट होती है, शेडोज, कैंडल्स की शेडोज बनती है। अभी प्रैक्टिकल एग्जांपल्स दूंगा, आपको क्लैरिटी आ जाएगी। यकीन मानिएगा जो भी समय आप इस वीडियो को देंगे पूरा वर्थ इट रहेगा, कोई भी आपको ऐसा अफसोस नहीं होगा कि भाई 10-15 मिनट मैंने अपने लाइफ के खराब कर दिया इस वीडियो को देख करके। अब यहाँ पर देखिए कैंडल्स की क्या होती है, शेडोज होती है। आपने देखा होगा कई बार कुछ इस तरीके की कैंडल्स फॉर्म्ड हो जाती है, ठीक है, नीचे एक बड़ी शेडोज होती है। कई बार इस तरीके की कैंडल फॉर्म्ड हो जाती है, एक बड़ी शेडोज बनती है मार्केट के अंदर। तो ये शेडोज क्या डिनोट कर रही है, मैं इन शेडोज का बड़ा फैन हूँ। जरूरी नहीं कि ये हैमर और शूटिंग स्टार, देखिए इनका ऑफिशियल नेम क्या है कैंडल्स का, एक का नाम है हैमर, ये हथौड़े जैसा दिखता है, इसका नाम है शूटिंग स्टार, जैसे तारा टूटता है ना आसमान में, तो एक तारे का जो प्रतिबिंब है कुछ इस तरीके का दिखाई देता है, राइट। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं सिर्फ शेडोज की, मुझे इसकी बॉडी से बहुत ज्यादा मतलब नहीं है। मुझे ऐसी कैंडल्स चाहिए जिसकी शेडोज या तो ऊपर से थोड़ी बड़ी हो या नीचे से थोड़ी बड़ी हो, बाकी बॉडी थोड़ी बड़ी छोटी जैसी हो चलेगा मेरे लिए, मुझे प्रॉब्लम नहीं है। मुझे एक तरफ की शेडोज चाहिए। अब ये शेडोज पता है क्या कहती है, ये क्या बताने की कोशिश कर रही है, इसके अंदर बहुत जबरदस्त राज छुपा हुआ है। अगर आप समझने की कोशिश करेंगे मार्केट के अंदर, देखिए क्या चीज आपको समझनी है जब भी आपको ट्रेड लेने जाते हो, कि जो बायर सेलर्स मार्केट के अंदर लड़ रहे हैं, जो लगातार उनके बीच में वॉर हो रही है, कभी बायर्स ऊपर लेके जाते हैं, कभी सेलर्स नीचे लेकर जाते हैं, तो वो एक पर्टिकुलर लेवल पर उनका रिएक्शन कैसा था। फॉर एग्जाम्पल मैं समझाता हूं इस तरीके से, मान लेते हैं आपके घर के अंदर कोई बच्चा है या कोई भी ऐसा व्यक्ति आपकी फैमिली के अंदर कि उसको किसी बात से बहुत खुशी होती है, किसी बात से बहुत दुख होता है, तो वो आप कैसे जज कर पाते हो, आप कैसे जज करोगे? मान लेते क्योंकि आपके घर में ऐसा व्यक्ति है जिसको घूमना नहीं पसंद, बाहर जाना नहीं पसंद, तो आप, अगर आप उसके सामने घूमने के बाहर जाने की बात करोगे तो ऑब्वियसली वो नाराज हो जाएगा। और कोई ऐसा व्यक्ति जिसको घूमना बहुत पसंद है, जाना बहुत पसंद है, तो अगर आप उसके सामने वो वाली बात करोगे तो वो बहुत खुश हो जाएगा। तो सेम चीज आपको मार्केट बिहेवियर के अंदर समझनी होती है, शेडोज आपके लिए काम करती है, ये आपको बता रही है कि बायर्स और सेलर्स इस पर्टिकुलर पॉइंट पे क्या सोच रहे थे। अब इसको इस तरीके से समझिए, मान लेते हैं कि स्टॉक है जिसकी कैंडल फॉर्म्ड हुई है, तो इसका मान लेते हैं जो लो था ये था 100, ठीक है, यहाँ पर जो क्लोजिंग हुई आ, वो मान लेते हैं 105 पर, ये जो इसका हाई था वो मान लेते हैं 110, ठीक है। कुछ इस तरीके से हम ये लेवल से हमने डिनोट कर लिए। तो हमने क्या देखा कि मार्केट में 105 मतलब 110 भी मान सकते हैं आप, 105 आप कंसीडर कर लिए क्योंकि वो ओपनिंग प्राइस था। 105 से मार्केट नीचे आया 100 पे, ठीक है। 105 से सेलर्स ने, जो सेलर्स थे मार्केट के, उन्होंने मार्केट को नीचे गिराया भाई 100 रुपए तक। अब 100 रुपए से जैसे ही नीचे आ गया तो यहां पर बहुत सारे बायर्स एक्टिवेट हो गए। यहां पर बहुत सारे क्या हो गए, बायर्स एक्टिवेट हो गए। बायर्स को लगा ये जी बहुत अच्छी कीमत है शेयर को खरीदने के लिए, यहां पर तो खरीदना चाहिए, और फट से stock market वापस ऊपर चले गई, वापस 105 110 के आसपास चले गई।
तो अब मुझे बताइए कि पर्टिकुलर ये जो लेवल आया 100 से लेकर 105 पर, इस पे मार्केट में बायर्स और सेलर्स का बिहेवियर क्या था? जिस तरीके से मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया था, आप खुद समझ पाओगे क्या बिहेवियर था। भाई 100 से 105 तक मार्केट क्या सोच रही थी? अगर आप ये जज कर पाए ना तो रियलिटी में आप मार्केट को बहुत इजीली समझ पाएंगे। तो यहां पर दोस्तों मार्केट का बिहेवियर क्या था कि बायर्स को ये लग रहा था ये बहुत अच्छा लेवल है खरीदने का, हमें यहां पर खरीदना है। यहां पर बायर्स एक्टिवेट हुए और 105 पर मार्केट इजीली चला गया। तो अगर इस लेवल के आसपास मुझे कभी दोबारा ट्रेड मिलता है तो क्या मैं लेना पसंद करूंगा? यस, ऑब्वियसली मैं 105 के लेवल पर मार्केट में दोबारा ये ट्रेड लेना पसंद करूंगा। इतना इजी टास्क है इसको समझना। सेम चीज आप इस लेवल के साथ भी कर सकते हैं। देख लेते हैं मार्केट का, मान लेते हैं एक हाई है 100 का, मार्केट यहाँ पर ओपनिंग हुई थी मान लेते हैं 95 पर, और, और नीचे जो एक लो बनाया वो नब्बे रुपए का बनाया। तो मैं कह रहा हूं कि मार्केट जो है वो हंड्रेड रुपीज तक ऊपर गई थी और ऊपर जाने के बाद सेलर्स फटाफट यहाँ पर एक्टिव हो गए। सेलर्स ने कहा ये तो भैया बहुत अच्छा मौका है इसको आ, सेल करने का, शॉर्ट करने का, भाई सौ रुपये पे इस माल को बेचना है। और ये नीचे आ गया 95 से लेकर नब्बे रुपए के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पर आप मुझे बताइए कि क्या बिहेवियर है मार्केट का, बायर सेलर्स क्या सोच रहे हैं। इजी से इजी चीज है, बायर्स और सेलर्स क्या सोच रहे हैं कि मार्केट 100 के लेवल पर बेचने के लिए बहुत अच्छा था, इसलिए वो उसको नीचे आए, उसको नीचे लेकर आए। तो इस लेवल के आसपास अगर मार्केट में कोई ट्रेड आपको मिलता है 100 से लेकर 95 के आसपास कोई शॉर्ट, कोई मंदी का सौदा आपको मिलता है, कोई शॉर्ट सेलिंग का मिलता है, कोई वीकनेस आपको दिखाई देती है, तो आप क्या कर सकते हो, शॉर्ट कर सकते हो डेफिनेटली। तो इसी तरीके से जो आपके घर के मेंबर्स हैं, आपको उनके अगर मूड का पता है तो इसी तरीके से आप कैंडल्स की सहायता से आप मार्केट के मूड का भी पता लगा सकते हैं और वहीं दाव लगा सकते हैं, क्योंकि यहां पर प्रोबेबिलिटी बहुत ही अमेजिंग है, बहुत मजेदार है, आपको मजा आएगा काम करने में। अब यहां पर मैं देने वाला हूं कुछ एग्जांपल्स और आपको क्लैरिटी आ जाएगी कि किस तरीके से एक दिन पहले ही आप पता लगा सकते हैं कि आज मार्केट का मूड किस लेवल पर क्या हो सकता है। चलिए बैंक निफ्टी का दोस्तों मैंने चार्ट लिया है, यहां पर मैंने जानबूझ के वन डे का टाइम फ्रेम लिया है। क्यों? क्योंकि छोटा टाइम फ्रेम मैं कंसीडर नहीं कर रहा, आप इसको छोटे टाइम फ्रेम पे भी कंसीडर कर सकते हैं, प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन एक दिन पहले मार्केट में बायर्स और सेलर्स क्या सोच रहे थे उसका डेफिनेटली इंपैक्ट अगले दिन पे पड़ता है। तो दैट्स वाई रीजन मैंने एक दिन का टाइम फ्रेम लिया है। अब उसको किस तरीके से आप इंप्लीमेंट करेंगे वो भी मैं आपको बता दूंगा, वो आपको काफी हेल्प करेगा। ये जो चीज मैं सिखा रहा हूं ये कोई स्ट्रेटजीज नहीं है, ये कोई स्ट्रेटेजी नहीं है, सिर्फ प्राइस एक्शन और बिहेवियर समझने का एक तरीका है जो हम technical analysis के थ्रू कर रहे हैं। दैट्स इट, इससे ज्यादा कुछ नहीं है।
चलिए अब यहाँ पर मुझे कुछ ऐसे कैंडल्स चाहिए जिसने एक नीचे शेडो क्रिएट करी हो, तो यहाँ पर शेडो क्रिएट करी हो, मार्केट उसके आसपास अगले दिन खुला भी हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कुछ ढूँढने की कोशिश कर रहा हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पर आप इस कैंडल को देखिए, ये वाली जो कैंडल है, ये जो फॉर्म्ड हुई है, अगर इस कैंडल को आप ध्यान से देखेंगे तो इसकी ना एक बहुत बड़ी शेडो क्रिएट हुई है। यहाँ पर देखिए शेडो क्रिएट हुई है, बहुत ही अमेजिंग शेडो यहाँ पर क्रिएट हुई है। अब ये शेडो हमें क्या बता रही है, ये शेडो जो नीचे की तरफ बड़ी शेडो बनी है, ये हमें बता रही है कि इस पर्टिकुलर लेवल पर मार्केट के अंदर एक बाइंग प्रेशर था। तो इस पर्टिकुलर लेवल के आसपास देखिए, ये मैंने दो लाइनें खींच दी, अगर इसके आसपास हमें कोई स्ट्रेंथ दिखती है मार्केट के अंदर, अगर कोई सिग्नल हमें मिलता है, कोई इंडिकेटर का मिल जाए, कोई कैंडल स्टिक का मिल जाए, तो क्या मैं ट्रेड ले सकता हूं? तो आप डेफिनेटली ट्रेड ले सकते हैं। आप अगले दिन आप क्या करिएगा, टाइम फ्रेम को छोटा रखिएगा, पाँच मिनट पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम बहुत अच्छा रहता है, आप उसको कंसिडर करिएगा और देखिएगा, ये लेवल नोट कर लीजिएगा। भाई यहाँ से लेकर यहाँ तक एक लेवल आपने नोट कर लिया, ये तकरीबन पाँच सौ रुपये के आसपास की रेंज है कि इन लेवल में अगर मार्केट में कहीं भी स्ट्रेंथ दिखेगी तो आप इसमें ट्रेड लेंगे। तो यहाँ पर देखिए अगले दिन इस लेवल के आसपास मार्केट आया और बहुत तेजी से बहुत ऊपर चला गया, 500-700 पॉइंट्स ऊपर चला गया। ठीक इसी तरीके से अगले दिन मार्केट खुला तो ओपन, लेकिन इस रेंज के आसपास आया और बहुत तेज ऊपर चला गया। तो अगले दो दिन जो आपको ट्रेड्स मिले ना इस लेवल के आसपास, वो बहुत ही अमेजिंग रहे होंगे, क्योंकि यहाँ पर आपके स्टॉप लॉसेस लगने के चांसेस बहुत कम होंगे और आपको ऑलरेडी पता था कि इस रेंज के आसपास मार्केट के अंदर एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट ऊपर की तरफ आ सकती है, क्योंकि पिछले वाले दिन बायर्स ने इस रेंज में बहुत तेजी से ऊपर रिएक्ट करा था। तो अगले दो दिन क्या हुआ, सेम रिएक्शंस आपको देखने को मिल गए। और ये जो काम है ना, ये आसपास ही होना चाहिए, ये नहीं कि आप बहुत दूर की कैंडल्स देख रहे हो, ये एक या दो या तीन दिन बस, इससे ज्यादा आप इसको कंसिडर मत करेगा, फिर ये फेक हो जाएगा। जैसे कि एक दिन पहले हमें ये रिएक्शन मिला, अगले दिन उसका एक्शन, उसका एक्शन का रिएक्शन क्या आ रहा है वो आपको देखना है। और एक दो एग्जाम्पल्स मैं आपको दिखाता हूं, आपको रियलिटी में मजा आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों एक एग्जाम्पल और है, बैंक निफ्टी का ही एग्जाम्पल है, जिसमें एक बड़ी कैंडल्स बनी है, ठीक है, इसमें एक शेडो क्रिएट हुई है नीचे से और एक पर्टिकुलर लेवल हमें मिल गया है, यहाँ से लेकर यहाँ तक एक लेवल मिल गया है। और ये शेडो क्या बता रही है भाई, नीचे से लेकर ऊपर तक गई है, कैंडल्स को भी ग्रीन क्लोज करके गई है। तो इस रेंज के आसपास अगर कोई हमें क्या मिल जाता है, प्राइस मिल जाता है, साथ में देखिए जो टाइम फ्रेम आप लगाएंगे ना अगले दिन का, पांच मिनट पंद्रह मिनट, उसमें देखिए ग्रीन कैंडल्स बन रही हो, कोई सिग्नल्स आपको मिल रहा हो, जो इंडिकेटर आप यूज करते हो वो मिल रहा हो, कोई मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर मिल रहा हो आपको छोटे टाइम फ्रेम पे, वो चीज आपको कंसिडर करनी ही करनी है। साथ में अगर आपको कोई डब्ल्यू टाइप का पैटर्न मिल रहा हो बुलिश में या एम टाइप, एम टाइप का पैटर्न मिल रहा हो बेरिश में, तो आप फोकस करेंगे। तो यहां पर देखिए इस लेवल के आसपास एक कैंडल फॉर्म्ड हुई, इस कैंडल ने बिल्कुल इस रेंज के आसपास आई और वापस मार्केट को ऊपर खींच लिया, देख लिया वापस ऊपर खींच लिया। तो यहाँ पर अगर आप कोई ट्रेड लेते हैं तो यहाँ तक का आपको प्रॉफिट आता, आप डेफिनेटली प्रॉफिट में आते। अगले जो कैंडल है उसमें भी आप देखिए ये तीसरे दिन की कैंडल फॉर्म्ड हुई है, इस रेंज के आसपास आई। यहाँ कोई आपको अगर बुलिश सिग्नल मिला तो आप इसको अगले दिन ट्रेड करते और आपको बहुत जबरदस्त यानी 300-400 पॉइंट्स का बैंक निफ्टी का मूवमेंट यहाँ पर मिलता। तो इस तरीके से आप मार्केट के अंदर ये trading strategy, trading strategy नहीं, ये प्राइस एक्शन है एक तरीके का, प्राइस एक्शन को ऑब्जर्व करके ट्रेड ले सकते हैं। एक एग्जांपल दोस्तों और दिखाऊंगा, वीडियो को वाइंड अप करूंगा, फिर आपकी मेहनत करवाऊंगा होमवर्क करके, उसको और देखते हैं। ये देखिए एक रिसेंटली का एग्जांपल है। इस एग्जांपल में देखिए आपको एक कैंडल एक शेडो फॉर्म्ड होती हुई दिखाई दे रही है यहाँ पर, ठीक है। ये वाली कैंडल एक शेडो फॉर्म्ड करी, नीचे आया प्राइस, सीधा ऊपर क्लोजिंग कराया। अगर ऊपर क्लोजिंग कराया तो अगले दो तीन दिन हमें थोड़े से कंसिडर करने इस लेवल के आसपास। तो मैं लेवल यहाँ पर लगा रहा हूँ, ठीक है, ये दोस्तों लेवल है। इस लेवल के आसपास अगर कोई बाइंग मिल रही है तो आप ले सकते हो। तो आप देखिए एक बाइंग आपको यहां मिली, थोड़ा सा प्रॉफिट आएगा, बहुत छोटा सा, ज्यादा काम नहीं करा ये। ये वाली कैंडल देखिए, ये आपको पैसा देके गई, ये वाली कैंडल आपको पैसा देके गई, ये वाली शायद आपको थोड़ा लॉस देके जाएगी, बहुत ज्यादा मार्केट ने रिएक्ट नहीं करा। ये वाली आपको पैसा देके गई, नीचे आई और सीधा ऊपर गई है, ग्रीन कैंडल बनी है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद ये वाली कैंडल भी पैसा देके गई, उसके बाद ये वाली आपको लॉस देके गई। तो देखा जाए इन ट्रेडिंग डेज के अंदर आपको तीन चार तो अच्छे ट्रेड्स मिले, एक थोड़ा सा खराब मिला, एक थोड़ा ज्यादा खराब मिला, उसके बाद ये पैटर्न काम ही नहीं कर रहा, फिर मार्केट नीचे आ गई। तो इसी तरीके से आपको कुछ दिन लगातार बहुत बढ़िया ट्रेड्स देखने को मिले। इसी चीज का फोकस करके आप मार्केट के अंदर एक बढ़िया प्राइस एक्शन तो आपको मिलता ही है, साथ में इस तरीके का आप प्राइस एक्शन का फायदा बहुत जबरदस्त तरीके से उठा सकते हैं। तो ये छोटी सी चीज है दोस्तों जिसका इस्तेमाल करके आप बढ़िया प्राइस एक्शन को जज कर सकते हैं। शेडोज के प्राइस निकालिए, शेडोज देखिए मार्केट के अंदर, और उस लेवल के आसपास अगर मार्केट के अंदर कोई बुलिश सिग्नल मिलता है ना आपको नीचे वाली शेडो में, तो बढ़िया प्रोबेबिलिटी रहेगी कि आप विन हो सकते हो अगले ट्रेडिंग डे पे। ठीक इसी तरीके से अगर ऊपर कोई शेडो बनी है तो अगले दिन शॉर्ट का ट्रेड देखो, उसमें छोटे टाइम फ्रेम में आपको बढ़िया प्रोबेबिलिटी रहेगी कि वो आपके लिए काम करेगा। मेरी मत मानिए, कुछ दिन इसको प्रैक्टिस करिए, हर बार आपको इस तरीके के सिग्नल नहीं मिलेंगे। दूसरा, मार्केट में बहुत सारे स्टॉक्स अवेलेबल है, कहीं ना कहीं तो इस तरीके का पैटर्न बना होगा, थोड़ी आपको रिसर्च करनी पड़ेगी। पचास सौ स्टॉक के अगर चार्ट देखेंगे तो कहीं भी अगर इस तरीके का कुछ बना है तो उसके ऊपर जजमेंट कर सकते हैं अगले ट्रेडिंग पे, इंट्राडे ट्रेड के लिए। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो में, उम्मीद करता हूँ ये आपके लिए काफी हेल्प करेगा। बाकी ट्रेडिंग कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है, लेकिन बहुत आसान काम भी नहीं है। माइंडसेट को क्रिएट करना ही बड़ा मुश्किल काम होता है इसके अंदर। तो हमेशा थोड़े पैसे लगाकर मार्केट में आए, शुरुआत में पेपर ट्रेड करें, धीरे धीरे कॉन्फिडेंस आता है, थोड़ा थोड़ा पैसा लगा करके पैसे को बढ़ाना चाहिए। और हमेशा शेयर बाजार में उतना ही पैसा लगाए कि अगर वो टोटल जीरो हो जाए तो आपकी फैमिली के ऊपर फाइनेंशियली इंपैक्ट नहीं आना चाहिए बिल्कुल भी। उतना ही पैसा लगाए, इसको साइड इनकम की तरह शुरुआत करें। जब आप एक्सपर्ट हो जाओगे तो चीजें अपने आप ही समझ में आ जाएगी, अपने आप ही हैंडल करना सीख जाओगे, किसी की एडवाइजरी की जरूरत आपको नहीं रहेगी। जल्दी मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।